नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाती हैं तो प्रीज इस वीडियो को टक से लाइक कर दे तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो मनुस्य की चार चीजों की भूक कभी नहीं मिटती धन, जीवन, वासना और भोजन इन सब के लिए मनुस्य हमेशा भूका रहता है भले उएसी चीज़े कितनी भी मात्रा में मिल जाएं लेकिन उसकी लालसा कभी समाप्त नहीं होती जीवन के इस लंबे सफर में यह सोच कर चले यह कभी भी आप पर बुरा समय आ सकता है इसलिए इसी समय के लिए थोड़ा भूट धन अवस्य से बचा कर रखना चाहिए जब भी कभी इनसान पर बुरा समय आता है तो उसके अपने भी पराय हो जाती है यदि धन उसके पास को लोग पागलपन समझते हैं जैसे जंगल में सीधे पेरों को ही पहले काटा जाता है और टेरे में पेर यूही खरे रहते हैं इसलिए आप इतने सीधे मत पनियें कि लोग आपको लूट कर ही खा जाएं उल्लू दिन में देख नहीं सकता इसमें भला सुरी क्या क्या दोस हो कि ये सब कुछ बिधाता की देन है इस्वर महान है सर्वसक्ति मान है इस संसार की सारी पाक्टूर इस्वर के हाथ में है इस्वर ही राजा को दास और दास को राजा बना देता है इस्वर ही गरीब को अमीर और अमीर को गरीब बना देता है इस्वर पर भरोसा रखो क्यों कि वही सबका ख्याल रखता है, हर पहार के अंदर हीरे नहीं होती, हर हाथी के मस्तक पर मुक्ता नहीं होती, सब तानों पर अच्छे आदमी नहीं मिलती, हर अस्थान पर चंदन नहीं होता, हर चमकने वाली चीज सोना नहीं होती, यह सारी दुनिया विवादों से घिरी और सोना आग में तपने के बाद भी अपनी शमक नहीं खोता इसी प्रकार से अच्छे चरित्र वारे लोग कहीं भी चले जाएं वे अपने गुनों को नहीं छोड़ते कुछ पागल इंसानों ने पत्थर के टुकरे को ही रतन माल लिया है लेकिन दोस्तो असनी रतन तो केवल अनाज पानी और ग्यानी होती है और इन तीनों रतनों से बरा और कोई रत नहीं हो सकता पाप और पुन्य में क्या अंतर है मेरे सत्रु कौन है और मित्र कौन है मुझे किस कारे में लाव हो सकता है ता किस में हानी हो सकता है यह सोच कर मनुष्य को अपने जीवन का हर कदम उठाना चाहिए कठिन काम परने पर सेव की संकट के समय भाई बंधो की आपत्ति काल में मित्र की तथा धन का ना सोने पर अपने पत्नी की परिछा होती है सेर से एक, बगुले से चार, कववे से पाँच, कुते से छे और बाग से तिन गुन मनुष्य को सीखने चाहिए काम भले थोरा करो परतु मन लगा के करना चाहिए इंसान को या सेर से सीखना चाहिए समय के अनुसार अपने सक्ती से काम करने का गुन बगुले से सीखना चाहिए ठीक समय से जागना, सोना, लड़ना, जपट कर भोजन करना ये गुन मुर्गे से सीखने चाहिए समय समय पर संग्रह करना, चौकस रहना, दूसरों पर विश्वास ना करना, ये गुन कोवे से सीखने चाहिए बहुत भूक में भी संतुष्ट रहना, गहरे नीन में सोते हुए भी जाकती रहना, माली की वफदारी करना, ये गुन मनुष्टे को कुट्टे से सीखने चाहिए यदि धन का नास हो जाए, मन की सांती भंग हो जाए, तो ये इन सब बातों को बुद्धिमान लोग दूसरों को नहीं बताती है, जो ब्रेक्ति दूसरों को बताने का भूल करती है, लोग उनका मजाक ही बनाती है, अपने हातों से किया गया काम सबसे सुरेष्ट होता है, इस कभी भी सुखी नहीं रह सकते जैसे धर्टिष झोद्थने तो उसमें से पाने निकलता है वैसे ही गुनों की सेवा करने से ही विद्या प्राप्त होती है यह रीखा कि इनसान आरी अपनी पती का कहना नहीं मानती और व्रत्य रहती है ऐसी नारी अपने पती की स्वर्गी के प्राप्ति केवन पती की सेवा से ही संभव है जीवन का अर्थ यही है कि इससे सदा अच्छे कामों में लगाए रखे अच्छे भले ज्यान के कामों से पुरुस महान बनता है ये मत भूलो कि जीवन अस्थाई है इसलिए जीवन की हर पल का उपयोग किसी अच् इस संसार में भगवान को छोड़ कर हर कोई अस्थाई है लक्षमी तो रमनी है सदा निर्द्य करती है ये धन रिष्टेनाति घरद्वार सबस्थाई है इन में से कोई किसी का साथ नहीं देता और दोस्तों केवल धर में ही है जो अटल सकते है ये ज्यान का भंडार है दोसरो चलें सदा अच्छे कर्म करो और बूराय से दूर रहो अच्छे कर्म करने से ही चीवर में सांति और सुक की प्राप्ति होता है जिस तरह से फूलों में खुस्वों तिड опыт तीलों में तेल लक्री में आग दूद गी इन सब की बाहर से देखकर आप इनके गुनों के बारे में अंदाजा नहीं लगा सकते क्योंकि ये गुन बाहर से तिखाई नहीं देते इन गुनों को पहचानने के लिए बुद्धि की आउसकता होती है ठेक इसी प्रकार, मानों सरीर में आत्मा का निवास होता है किसी आत्मा को हम सरीर से अलग करके उसे पहचान नहीं सकते केवल अपने विचारों से इसकी परक कर सकते है दियोता मिटी के मुर्ती अथ्वा मंदिरों में बिद्दिमान नहीं है दियोता तो केवल हमारी आत्मा और हमारे भावनाओं में बसी है जैसे आपकी भावनाई होंगी वैसा ही दियोता का रूप होगा भावनाओं का मनुष्य के जीवन पर हर पहलों में प्रभाव परता है जैसे कैसे मनुष्य के भावना होगी वैसा ही फल मिलेगा इसलिए अच्छा फल पाने के लिए अपनी भावनाओं को सुद्ध रखे जो ब्रामन प्राकर्टिक रूप से पैदा हुए बल और अन्य परदातों को खापी कर इस संसार को दूर जंगल में रहते हुए इस्वर की फूजा करता है वही सच्चा भक्ते, महापुरूस एवं सच्चा ब्रामन माना जाता है बुरे इंसान और साप में कोन अच्छा है? इस प्रस्ण का उत्तर यही है कि साप तो केवल समय आने पर है काटता है किन्तु बुरे लोग हर पल बुराई करते रहते हैं इसलिए बुरा इंसान हर पल पुराई करकर साप ते भी ज़्यादा भेंकर हो सकता है सागर सबसे महान है किन्तु इसमें भी तुफान आती है अपनी सारी सिमाय तोर कर बिनास भी कर देता है परंतु सचे साधू और ज्याने लोग कभी भी अपनी सिमाय नहीं तोरते कोई मनुस से भले कितना भी सुन्दर हो नटा उसका जन में भले ही कितने बड़े घराने में हुआ हो परंतु पढ़ा लिखा नहीं है तो उसकी हालत उस पूल की तरह होता है जो दिखने में तो सुन्दर है परंतु सुगंद से वन्चित है सस्त्रधारी कभी भी हमला कर सकता है सिंग वाले पसु कभी भी सिंग मार कर जखमी कर सकते है इस तरिया कभी भी जूठा लांचल लगा सकती है और राजघराने के लोग ज़रा ज़रा से बात पर बिगर जाती है इसलिए उनसे कभी भी खत्रा पैदा हो सकता है इन लोग की दोस्ती और दुस्मनी दोनों ही बहुत खतरनाक होती है दोस्तो यदि आप पुझे वीडियो अच्वी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और कोमेंट बॉक्स में जैसे ली राम लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तो